जेहन दोस्तो स्वाके साइब का अपने डिक्षेनल एहर सक्षिछ फोर्स पर तो फ्रेंट समलोग बात करने वाले स्सेजीडी नई भरती 2024 के बारे में सबसे पहले मुझे एक तरीके से पूरी उमीद है कि अभी जग आपने कम से कम 200 वीडियो देख लिए होंगे आपके इसलिए हो आपके तरह मैं इसट्डूेंटस हूँ जो कि अपनी तैयारी में समय भी देता हूं और आकने देता हूं आपकी तरह में करे एक्षियां एक्षाम दीया है तो मुझे लिए ब्лиकाइज मति बनाना है तो मुझे भी पढ़ना होता है कि इसे इसावव्ग के लिए एक टाइम पर जैसे अभी क्या है कि अभी जो सीन चल रहा है डड़कों को पता है कि कम से कम वो दिन में अपना जो 24 मैसे कम से कम 15 गंटे का जो समय है वो कट ओफ को लेकर और रिजल्ट को लेकर और एक नॉर्मला जिसमें को लेकर देखने में अच्छा बितीत कर रही है तो दिन में कम से कम साथ वीडियो डाली उसको बच्चा देखेगा अच्छा खासा व्यूस भी आएगा लेकिन मेरा जाकि अन्दाज में यहां पर हम लोग बात करें कि कट ओफ की उपर कि कट ओफ क्या रह सकती है और रिजल्ट की जो डेट है वो आपकी क्या रहेगी बहुत जल्द आपके सामने वाए कैमरा भी आऊंगा बाई फोटो भी आऊंगा कहां पर पढ़ाता हूं क्या करता सारी बाते हैं किसी अंगली वीडियो में करूंगा तो आप लोग कमेंट जरूर करना कि आपको offline coaching देखनी है कि नहीं देखनी है जरूर बताना फिर मैं बात करता हूं रिजल्ट को और cut-off क्योंकि cut-off का वीडियो जो आ रहा है तो फोटा फोटा समय लेंगे कुछ ज्याद कैसे जब 160 का पूरा पेपर ही है तो 180 का कैसे आएगी अब आपको यह भी बतानी बढ़ेगी क्योंकि cut-off पेपर तो आपका 160 का ही है लेकिन वह एक बार आपका plus 20 कर देता है और एक बार आपका minus 20 कर देता है और फिर उसमें बोल देता है कि normalization का भी बहुत बड़ा खेल रह है एंड जब आप दूसरी वीडियो देखते हैं क्योंकि आपके नंबर आ रहे हैं भाई 110 आप cut-off से बाहर हो जाते हैं फिर आप दूसरा वीडियो देखते हैं उसमें आप यह cut-off बता दी जाती है 100 नंबर 90 नंबर और 20 नंबर कर अनलाराजिशन तो आपको वहाँ पर फा बाहर है क्योंकि 2-5 लाग बच्चे ही अंदर जाने वाले हैं और बाकी सब तो बैसे भी बाहर यहां पर आके दो बाहर हैं से अपनी एक्जाम की तयारी करेंगे तो यहीं चल रहा है कि भाई cut-off जो है आप उसके चक्कर में अगर मैं बोलता हूं सीदी सीदी वाद में अच्छे से cut-off को अगर मैं analysis करके अगर आपको बताता हूं कि जो भी ठीक ठाक तयारी कर रहा है ठीक ठाक की sense में जो भी कम से कम 55 questions को आराम से कर रहा है तो वो ठीक ठाक तयारी के अंदर आ था कि ऐसे paper में कम से कम आपको 55 questions का आपको करना चाहिए अब देखे क्या है कि ठी कोई predict कर नहीं सकता जो भी कर रहा है वो भी अब मैं क्या बोलू उसको अब अब वो चाहे दो लाग तीन लाग बच्चों का data ले ले चाहे वो ऐसे ही बता दे उसकी cut-off कोई बता नहीं सकता क्यों कि एक दिल्ली पुलिस भी हुआ है और उसकी पहले कैसे से जीडी भी मैं आपको समझा जेता हूँ एक बात दिल्ली पुलिस डीपी जिसको आप लिखते हैं दिल्ली पुलिस जो है उसकी जो cut-off थी एक cut-off फिचकल के पहले भी आई थी फिचकल के मतलब समझे जिसमें आप फिचकल के लिए short list हुए थे अब आप कुछ इसमें क्या बोलते हैं क मेरे 95 सही हैं मेरे 90 स変। 100 का पेपर होता है उनके सही नी क्या हुआ कि जब उन्होंहों ने पहले cut-off निकाली फिचकल के पहले cut-off निकालि उन उन्हों 85,000 ही ऐसा बच्चा मिला जो 60 के उपर था साट के उपर क्योंकि आपको पता है कि EWS की साट से कट आप चालू हो गए थी तो उन्हों से 25,000 बच्चा ही ऐसा मिला जो साट के उपर था अब आप सोच लिए कि 90 वाले अगर आप कमेंट खोल के देखें कि कम से 40,000 उसमें कमेंट डले होगी जिसके 80 नंबर थे 90 नंबर थे और फिर उनका पता नहीं होगा जिसके 80 नंगे 70 नंगे 75 होगी समझे तो इस तरीके से चलता रहता है उसके चकर में आप पढ़िए मत आपको पता है कि ऑफ्लान भी पढ़ाता हूं तो मैं स्ट्वेंट से भी मिलता रहता हूं ऑफ्लान पढ़ाता हूं मतलब जो आप जिस आपना मुझे देखते हैं मैं आपको देखता हूं फिर भी आपको मैं देखी नहीं पाऊंगा कि कमेंट की माध्यम से बढ़ पाऊंगा लेकिर आप मुझे देख पाएंगे तो बहुत जल्द वाई कैमरे भी आपके सामने आऊँगा जिसमें आपके मेरी फोटो बोलते आपको देखेगी और offline coaching की भी आपको जो है दर्सन बगएरा करवाँगा किस तरी की coaching किस तरी की library कहां मैं पढ़ाता हूं क्या करता हूं सारी बाते हैं आपके साथ डिसक्स करेंगे अंगली वीडियो अब दिखे क्या है कि जो cutoff जब fiscal के पहले लग गई थी लेकिन उसकी cut अब बताई के जा रही थी 75-80-90 इस तरीके से फिर वहीं SSCD का एक्जाम पहले हुआ था उसकी 70% जोड़ी आ रहीगी कि जो भी 70% करके आया है इतने cutting paper में है तो वो इस बार सेफ है लेकिन cutoff तो 80 की something चली गई थी आपको पता ही होगा क्योंकि 133 साइद 123 SC की थी सबसे कम उसके बाद हुआ ही 133, 134, 135 के समझे है आपकी cutoff सी तो हम अंदाजा लगाए कि cutoff को predict करना है बहुत एक मुस्किल काम है और उसको कोई नहीं कर सकता यह accept करना होगा कि उसको कोई नहीं कर सकता है cutoff को predict कितनी जाएगी यह SSCD को भी अभी नहीं पता है जब कितनी जाएगी अगर मैं cutoff की बात कर लेता हूं कि लगा कितनी जाएगी cutoff तो आपने अगर 60 को किया है सही सही तो आप अपने आपको थोड़ा बहुत सेस जौन में रख सकते को थोड़ा बहुत नहीं बाद नहीं मिल सकता है आर्चास नूमर का मिल सकता है यह अमूमन सी बात है मिलता भी ससी में क्योंकि अभी जो एक नौर्वाइजिसन का जो चल आए फंड़ा कोई 18 नंबर 17 नंबर 25 नंबर 26 नंबर इच्दम तरीके से बट रही है जो नौर्वाइजिसन का नंबर वो बट रहा है तो अभी उसको क्या अंदाजा लगेगा एक्जाम तो बहुत कुछन को सही किया है कट्पिट की आपके साट बन रही है कट्पिट के मतलब माइनस मार्किंग अपनी काट के साट अगर आपके बन रही है साट कम से कम आपके बनने चाहिए at least में यहां पर लगा देता हूं कम से कम साट तभी आप थोड़ा बहुत अपने आपको comfort zone में र जहते हो पता है आप लोगों को और मिलता भी हूँ कि जिस इसाब कि मेरे 75 हैं मेरे 85 है तो उस इनकी फिर अलग बात है और जो 75 से उपर है वो फिर अलग पर लेनेट के इस अंसान है उनके लिए परिशान मत होईए क्योंकि वह आपको 26,000 नहीं मिलेंगे तो इस बार अगर मैं बात करता हूँ कट ओफ को लेकर तो 60-65 के बीच में आपको कट ओफ अब आप कहेंगे आपने भी तो वही आल कर दिया कम से कम 10 नमबर प्लस माइनस वाला तो क्या करें वही करना पड़ता है क्योंकि सब को रेंज में लेना है क्या है कि स्टुएंट्स से बाहर ही तरीके से तो 60 से कम बाले के चंसे नहीं है जो 60 से उपर है उन्हीं के चंसे यहां से स्टार्ट होंगे चंसे यह नहीं कि यहीं से रहेगा 60 से स्टार्ट होने चंसे स्टार्ट हो जाएंगी इस तरीके का मेरा एक अन्मान है रिजल्ट की बात करता हूँ तो यह तो देली पुलिस का है, आपके सामने एक स्कीन सोट, तो देली पुलिस का क्या था, कि यह बहुत जल्दी-जल्दी हुआ था, जल्दी-जल्दी सेंस मतलब थोड़े दिनों फिजकल, थोड़े दिनों में आपकी जॉइनिंग, और वही इस बार SSGD की भरती में भी आपको द पहले दिन बार हुआ था, इस बार दोघार थेस, यह निगी स्म्धिंग सम्धिंग आपका दिसंबर, और रिजल्द आपका एनांस हो गया थे, तक यह जल्दी दिल्लिए पुलिस ने मचाही थी, इतनी जल्दी मचाही थी, इसकल अभी टाइम नहीं दिया था, तब भी अ कि लाज्ट टेट थी वो 15 12 पारद थी और इसका जो रिजट एनाउंस भा था वो बहुट गुमाना पड़ा ठोले कम गुमाते हैं आपको जो लाज्ट टेट ही वो 15 दिसंबर थी और आपका जो रिजट आया था था तकरीवन आपका पूरा जनबरी फर्वर्य पूरा मार्च भी चला गया तकीर वह तरीके से दूरी के अगर जब ज्यादा डिल्य होगा बहुत आराम सी काम होगा però बल्दी तो 28 दिन लगेंगे तब तीस दिन तो फैंट है अम चलता हो आंगे यह बात के लेता हूं 2022 वाली भरतिय की जो 2030 ने हो चाहिए थी अगर मैं इसके बात करता हूं एक्जाम की तो इसका जनवरी और फर्वरी में एक्जाम कंड़क्ट हुआ था इसका भी जनवरी फर्वरी हुआ था और इसका जो आपका रिजल् महीने या प्रेम से उपर महीने लग गए तो यह को आपको जल्दी देंे मिले झालिगक है एकजाम लार्ट झेत को तpal स्टे फुरु को 이건 करा है यह आपको जल्दी देखने को मिलेगे गिए पहुत जल्दी यल्दी का depends upon the इसी वज़े से आंसर का डिले हुई और आपका भाई exam के last date भी 30 ही मानी जाएगे कि आपका 30 मार्ज को प्रशका या इसी वज़े से आप और वीडियो देख लिए हैं इसी वज़े से आप और वीडियो देख रहे हैं हम बात करते हैं रिजल्ट के बारे में तो रिजल्ट जो है आपका इस पेसली अब रिजल्ट की बात अगर करते हैं तो रिजल्ट कम से कब यहां पर भी एक महीनी का समय लगेगा क्योंकि इतनी जल्दी भी नहीं है आपका जो रिजल्ट है वो 30 मार्च को खता हुआ तो पू रियल बूरा जाएगा और मैं अगर रिजल्ट की एक एक स्पाक्टड डेट में मानता हूं तो 5 माई को मानता हूं कि 5 माई तक रिजल्ट आजाना चाहिए मैंने कुछ ऐसा ही सोच दिया को मेरे पास सूत्रों से ख़वर नहीं है कि इसको आजाना चाहिए लेकिन मालना हो wysi i aqa जल्दी भरती और जल्दी होगी तो इसमें आपका फिर जल्दी-जल्दी होगा बी तो एक महिने का कम से कम तरही इतनी जल्दी मैशाई थी तब भी 18 दिन दीन का समय ले लिया था तो यहां पर इतनी जल्दी बढ़ आप कर देंगे तो 5 मयाई तक पहुंच जाए गम इसना रिस स्टार्ट कर दीजी जिससे कि आपको अपने उस टाइम पर प्रोब्लम ना हो मुझे भी स्टार्ट करनी है किसी नेक्स वीडियो में अपना स्कॉर कार्ड भी आपके साथ सेर करूंगा कि मेरा स्कॉर कितना रहा है और कितना नॉल्माजेशन भ स्टार्ट चाहिए आपको दखनाए कांप्र है कहां पड़ाता हूं क्या करता हूं तो वह भी आपको देख जाएगा और बाई कैमेरे मैं भी आपके सामने बहुत जल्द आने वाला हूं क्योंकि अभी मेरे पास उतना अच्छा कैमरा है नहीं यह मेरे पास अच्छा मोबा की लगी जिसमें अगर मैं रिजल्ट की बात करता हूं तो मैंने आपको बता दिया कि पांच मही तक आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है और पांच मही नहीं तक आपको क्योंकि पिलस माइनस वाला सीन हम भी आपकर जारी रखेंगे जिस वह आपको कुछ ऐसा ना लगी क कि ये वीडियो आपकी अलग है तो पांच से लिके पंदा मही तक आपका रिजल्ट एनाउस होने की पूरी-पूरी संभाबना है तो आप अपने रिजल्ट अपने रजिनिंग में लग जाईए और कट आप कितनी जाएगी तो कट अगर मैं बात करता हूं कि आपके 60 के मुका मिल सकता है तो इसाब से आपको यहां पर सीन बता रहा हूं तो उसी हिसाब से आप कम से कम लग जाईए अकर आपके 70 के उपर है तो बुरी तरीकी से लग जाईए कि भाई आप तो फिर बहुत अच्छे से अंदर होने वाले हैं इस बार आपको अच्छी पोश्ट भ अगर आपके बन रहे हैं साथ काट पीट के तब भी आप इसकल की तयारी करते रहें मिलते हैं आप से अंगले वीडियो में तब तक लिए जय हैं जय वारत